नमस्कार दोस्तों, मैं colonel Ajay, CEO ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करने वाले हैं बांग्लादेश कपास और कपास के, के बारे में एक विशेष अपडेट और बात करेंगे लाल मिर्च की तेजी या मंदी के बारे में। गौरतलब है कि कपास और लाल मिर्च दोनों ऐसे प्रोडक्ट हैं, कृषि उत्पाद हैं, जिसके बारे में हमने आपको अग्रिम financial astrology और फंडामेंटल एनालिसिस के के आधार पर जो विश्लेषण दिया था वो अक्षरशः सत्य साबित होता गया, देखा गया। पिछले लगभग दो से ढाई महीने में कपास एवं कपास से संबंधित प्रोडक्ट्स यानी कपास या खली, कॉटन सीड ऑयल के अंदर भी ज़बरदस्त तेज़ी देखी गई। इसके साथ साथ लाल मिर्च मसाला पैक में अपनी धूम मचा रही है। गौरतलब है कि लगभग तीन साढ़े तीन महीने पहले लाल मिर्च में बड़ी गिरावट भी दर्ज हुई थी। उस वक्त हमने financial astrology और फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर आपको विश्लेषण कर अग्रिम विश्लेषण दिया था कि लाल मिर्च में बड़ी तेजी बन सकती है, गिरावट में खरीदी खरीदा जाना उचित रहेगा। सो दो, दोस्तों, सबसे पहले बांग्लादेश विशेष सूचना मिल रही है कि सन 2021-22 सीजन के लिए बांग्लादेश का कपास का उत्पादन का जो पूर्व अनुमान एक सौ इक्यावन हज़ार बेल्स यानी एक सौ इक्यावन हज़ार गांठ था, जबकि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का डिपार्टमेंट ऑफ agriculture का आधिकारिक उत्पादन का अनुमान लगभग एक सौ उनचास हज़ार बेल्स यानी गांठ का है, एक सौ one forty nine thousand bales. इसकी प्रमुख वजह फसल के लिए अनुकूल मौसम, संकर किस्म के विस्तार और कृषि मंत्रालय के कपास विकास बोर्ड ने से, से नई बीज के, के, के किस्मों का उपयोग के कारण पैदावार अधिक होने की उम्मीद बांग्लादेश में लगाई जा रही है। एक और महत्वपूर्ण चर्चा बांग्लादेश की कॉटन को लेकर चल रही है कि कपास की अच्छी अंतर्राष्ट्रीय कीमतों के कारण बांग्लादेश में अधिक खपत होने की संभावना है और अतः वहाँ पर अच्छा कपास का स्टॉक भी मिलों को रखना पड़ेगा। गौरतलब है कि दो सन 2020 यानी 2020 में कोविड नाइन्टीन की महामारी से गिरावट के कारण सन 2021 के पहले 10 महीने में बांग्लादेश के तैयार कपड़ों का निर्यात में भी 28% की इजाफा देखा गया, जो बढ़कर 28.5 बिलियन डॉलर का हो गया। सितंबर 2021 तक यान आयात में भी वृद्धि दर्ज हुई है, जबकि कपड़े का आयात पिछले वर्ष की तुलना में कम हुआ है। ये एक महत्वपूर्ण बात रही है। तो बांग्लादेश में इस बार कपास का अच्छा स्टॉक रखने की की संभावनाएं जताई जा रही है। अब लाल मिर्च के बारे में विशेष अपडेट। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में थ्रिप्स से मिर्च की फसल को तबाही की सूचना मिल रही है। गौरतलब है कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश मिर्च के उत्पादन में अग्रणी राज्य माने जाते हैं। गुंटूर से समाचार मिल रहे हैं कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के कुछ जिलों में फस, मिर्च की फसल को प्रभावित करने वाले थ्रिप्स कीट का उत्पादन प्रभा थ्रिप्स कीट के कारण उत्पादन प्रभावित होने की संभावना बन रही है और ये कीट फसलों को बर्बाद भी कर रहा है और फसलों के विकास को भी ये रोक रहा है। मिर्च उत्पादक क्षेत्रों में भारी बारिश से समस्या को और बढ़ा दिया गया है। किसान बहुत चिंतित हैं क्योंकि इस कीट के हमले के कारण फसल की पैदावार प्रभावित हो रही है। गौरतलब है कि पिछले दो तीन सप्ताह में तेलंगाना और गुंटूर के विभिन्न बाजारों में लाल मिर्च की कीमतों में लगभग 30 प्रतिशत की अधिक की बढ़ोतरी या तेजी दर्ज हो चुकी है। गुरुवार को तो मॉडल मूल्य जिसके दर पर अधिकांश ट्रेड माने जाते हैं, तेजा किस्म की लाल मिर्च को तीन सप्ताह के पहले जो ग्यारह हज़ार रुपये के मुकाबले चौदह हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल के दाम बताए जा रहे हैं। गुंटूर के लोकप्रिय 434 ग्रेड की जो मिर्च है वो तेरह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गई है। व्यापार कुछ घरेलू व्यापारी अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारी मांग को देखते हुए सोलह हज़ार पाँच सौ और उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल की भी आवाज़ दे रहे हैं। आंध्र प्रदेश में तियालीस दशमलव पाँच प्रतिशत और तेलंगाना में तेईस दशमलव पाँच प्रतिशत का देश के मिर्च का उत्पादन होता है, जो लगभग सड़सठ प्रतिशत से अधिक का योगदान है। तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना पर सभी की नज़र रहती है। फिर इसके बाद कर्नाटक और मध्य प्रदेश का स्थान आता है और सन सीजन 2020-21 सीजन जुलाई जून के दौरान लाल मिर्च का उत्पादन पिछले वर्ष के मुकाबले उन्नीस दशमलव चौदह लाख टन की तुलना में उन्नीस दशमलव आठ आठ लाख टन होने का अनुमान है। कीट तेज़ी से फैलने की रिपोर्ट के कारण बड़ी परेशानियां और का सामना कर पड़ सक, करना पड़ सकता है।
गौरतलब है कि खमन जिले के किसानों ने कीटों की आबादी और पौधों की भारी संख्या में देखकर किसानों ने पौधों को तोड़ना और खेतों को जुताई करना शुरू कर दिया है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में किसान दो दशमलव चार शून्य लाख हेक्टेयर में मिर्च की फसल उगाते हैं, जिससे लगभग बारह दशमलव पाँच लाख टन लाल मिर्च का उत्पादन होता है। इस साल इस क्षेत्र में थोड़ी वृद्धि भी देखी गई है, क्योंकि घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में मांग के कारण किसानों को बेहतर कीमतों की उम्मीद थी। मिर्च के कारोबारियों का कहना है कि घरेलू बाजार में मिर्च की भारी मांग है और मसाला बोर्ड के अनुसार पिछले वित्त वर्ष में छः दशमलव शून्य एक लाख टन मिर्च का निर्यात किया गया था, जबकि पिछले वर्ष ये छः दशमलव सात एक लाख टन मिर्च का निर्यात किया गया था। ये भी कहना है कि लगभग अगले 20 से 25 दिन के अंदर सारी स्थिति साफ हो जाएगी। क्या लाल मिर्च के अंदर बड़ी तेज़ी जारी रहेगी या फिर भावों में का, में कटौती होने की संभावना है। financial astrology और फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर हमारा अनुमान मिर्च में तेज़ी का है और ये लग, इसमें तेज़ी की संभावनाएं बनी रह सकती है। दोस्तों, financial astrology संभवतः विश्व में सबसे पुरानी और टेस्टेड पद्धति है, जिसके ज़रिए आप कृषि का उत्पादन, कृषि जिन्सों का उत्पादन, उसमें लगने वाले रोग या उनके मूल्यों की तेज़ी मंदी का सटीक अनुमान लगा सकते हैं, जिसका लगातार हम चाहे वो सरसों हो, चाहे सोयाबीन हो, प्याज हो, लाल मिर्च हो, काली मिर्च हो, haldi हो, जीरा हो, धनिया हो, सोना चांदी हो या फिर शेयर बाज़ार, इस पर सटीक विश्लेषण आप तक अपने चैनल के ज़रिए पहुंचा रहे हैं। दोस्तों, आपको पेड सर्विसेज यदि की आवश्यकता हो, लंबी तेज़ी या मंदी की, उसकी भी सटीक जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। भुगतान करने पर आप संपर्क कर सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ये बिल्कुल निःशुल्क है। एक और महत्वपूर्ण बात, बेल आइकन यानी घंटी के निशान को भी आप प्रेस कर हम नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं हमारी हर शो के सबसे पहले। इसको बेल आइकन को आप दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे पहुँचाया जा सके। दोस्तों, आपको ये प्रोग्राम कैसा लगता है कमेंट बॉक्स में अवश्य अपनी राय दीजिएगा। All the very best, good luck, happy trading.